गया है, ठीक है? ये जो एनसीईआरटी का डायग्राम है बच्चों, इसमें आप जरा ध्यान से देखिए तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे पेरेंट का डीएनए दिया गया है, क्रोमोजोम नंबर, ठीक है? और ये इधर मदर का क्रोमोजोम नंबर सात लिया गया देखो दो क्रोमोजोम लिए गए हैं यहाँ पे। यहाँ पे पहला क्रोमोजोम देखो, ये ये, ये वाला है बेटा, और नीचे एक क्रोमोजोम है सात नंबर, मम्मी का एक, ऊपर में पापा का। पेरेंटल मतलब बेटा पापा का, ये पापा का और ये मम्मी का। अब कोई बच्चा ने क्लेम किया, कोई बच्चे ने क्या किया, क्लेम किया बेटा, कोई बच्चे ने क्या क्लेम किया, कोई बच्चे ने क्या क्लेम किया कि ये हमारा मम्मी पापा है, है ना। अब हमको चेक करना है कि कैसे चेक करेंगे। तो देखो क्रोमोजोम नंबर सेवन लिया गया, मतलब किसी भी क्रोमोजोम का आप डीएनए फिंगर, आपके बॉडी में कितने क्रोमोजोम होते हैं, Twenty three pair, twenty three pair, है ना। तो 23 पेयर मतलब कि टाइप ऑफ क्रोमोजोम कितना हो सकता है, 24 टाइप का होगा क्रोमोजोम। अगर मेल में देखेंगे तो फीमेल में कितना टाइप का हो जाएगा, 23, क्योंकि 23 नंबर वाला क्रोमोजोम रिपीट करता है, है ना, 23 नंबर क्रोमोजोम रिपीट करता है।
Twenty three.
तो बात क्या है, मैटर क्या है, जरा ध्यान से सुनो। बात क्या है, मैटर क्या है, जरा ध्यान से सुनना। मैटर ये है कि सात नंबर वाला क्रोमोजोम लिया गया पेरेंटल और सात नंबर क्रोमोजोम लिया गया मैटरनल। मैटरनल मतलब मदर से और पैटर्नल मतलब फादर से, ठीक है। और इधर ये सात नंबर क्रोमोजोम लिया गया है, है ना, मैटरनल और पैटर्नल जो भी क्रोमोजोम है, ठीक है बेटा। तो इसको बोला गया बी इंडिविजुअल, दो आदमी है बेटा, है ना। एक आदमी है ए, एक आदमी का नाम क्या है बेटा, बोला एक आदमी का नाम क्या है, ए। देखो यहाँ लिखा गया ना इंडिविजुअल ए, है ना। और यहाँ पे एक आदमी, दूसरा आदमी का नाम क्या है, बी, है ना बेटा। दूसरा आदमी का नाम क्या है, बी, है कि नहीं। अच्छा, और हमारे पास डीएनए जो सैंपल अवेलेबल है, ये देखो सी सैंपल अवेलेबल है, ठीक है। एक है मेरे पास, मैंने डीएनए, मैं बार बार डिस्कनेक्ट हो रही हूँ बेटा, कोई दिक्कत नहीं, डिस्कनेक्ट हो रही हो तो रिकॉर्डिंग एकदम लाइव चल रहा है, live recording, don't worry, don't worry worry बच्चों, एकदम रिकॉर्डिंग चल रहा है, कोई टेंशन लेने का बिल्कुल ही जरूरत नहीं आपको, है ना। एकदम एज इट इज आपको जो पढ़ा रहा हूँ एकदम जो है कि वीडियो में जाइए, एज इट इज मिलेगा एकदम, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एक इंडिविजुअल है बी, दूसरा इंडिविजुअल है ए, और ये तीसरा जो मैं सर्कल मार रहा हूँ, जो तीसरा सर्कल मार रहा हूँ रेड कलर से लगा देता हूँ तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। जैसे रेड कलर से मैं ले लेता हूँ इसको, सपोज देखो ये रेड रेड कलर से पैक कर दे रहा हूँ इसको, ये रेड कलर से जो पैक कर रहा हूँ बेटा, ये सी इंडिविजुअल है। सी वाला मेरे पास फिंगरप्रिंट बना हुआ है ऑलरेडी पहले से, है ना। अब इसमें मैच कराना है कि ए और बी, बी दो बंदे मिल गए, जैसे पुलिस ने शक करके किसको किसको लाया, बोला एक ए को लाया और एक किसको लाया बेटा, बी को लाया।
बी को।
अब पुलिस जान, अब अब हमको, हमारे पास सैंपल कौन सा अवेलेबल है, सी। देखो सी सैंपल अवेलेबल है ना,
सी।
तो सी में जो पैटर्न बना है वो एग्जैक्ट किससे पैटर्न मिल रहा है बताओ। हमने डीएनए फिंगरप्रिंट बनाया, सी का पैटर्न किससे मिल रहा है, ए से कि बी से? बताओ, एकदम एग्जैक्ट डिटो है, बी से दिखाई दे रहा है।
बी बी
देखो जो जैसे देखो यहाँ रेड कलर वाला आया तो इसमें भी सामने रेड कलर वाला आ गया बेटा, इसमें उसके जो जहां जहां आया है बेटा एकदम सब सामने सामने देखो। तो इसमें हम क्या कह सकते हैं कि जो सी वाला जो सैंपल है ये क्राइम, क्राइम किया गया है एक जगह, मान लो क्राइम किया गया और हमने एक फिंगरप्रिंट बना लिया, वहां से फॉरेंसिक एक्सपर्ट गया और वहां पे फिंगरप्रिंट बना के रख दिया, तो उसको सी बोल दिया, राइट। अब पुलिस, पुलिस ने दो आदमी को पकड़ के लाया, एक आदमी को हमने बोला ए और दूसरे आदमी को हमने बोला बी, है ना। अब हम चेक करके वेरीफाई करना चाहते हैं कि ये किसका सैंपल मैच कर रहा है, तो सी को मैच कराना, तो सी का देखो तो सैंपल किससे मैच कर रहा है बेटा, किससे मैच कर रहा है? बी से मैच कर रहा है।
बी से।
सी का जो सैंपल है वो किससे मैच कर जा रहा है? बी से मैच कर रहा है। क्या कंफर्म हो गया? वही आदमी है बी जिसने मर्डर किया है, वही आदमी है बी। देखो एकदम सामने सामने आ गया डिटेक्ट। तो ये, ये जो, ये जो है आपका फिंगरप्रिंट बना हुआ है, है ना। तो जिस क्रोमोजोम का, जैसे मान लो देखो इसका सात नंबर क्रोमोजोम लिया गया है ना, ये सात नंबर क्रोमोजोम का ही बनाया गया था, है ना। मतलब जो क्राइम किया है उसके सेल से जिस क्रोमोजोम का फिंगरप्रिंट बनाएंगे, माने मैंने सात नंबर क्रोमोजोम का फिंगरप्रिंट बनाया है ना, दस नंबर, देखो यहाँ पे कौन कौन सा फिंगरप्रिंट बनाया गया, सात नंबर क्रोमोजोम का फिंगरप्रिंट बनाया गया, दो नंबर और सोलह नंबर। तो देखो सोलह नंबर वाला भी मैच कर गया बेटा, दो नंबर वाला भी मैच कर गया और सात नंबर वाला भी फिंगरप्रिंट मैच कर गया। देखो इधर सात नंबर क्रोमोजोम, सात दोनों, दोनों का सात लिया गया, दोनों का दो लिया गया, दोनों का सोलह लिया गया। जो जो सेम फिंगर, देखो ध्यान से समझो बेटा, देखो इसमें जो है सात नंबर क्रोमोजोम है, देखो पहले से जो हमने बनाया था, हम कहीं पे मर्डर हुआ था, मान लो मर्डर हुआ था, तो हमने उसका सैंपल कलेक्ट किया था, ब्लड सैंपल मिला होगा चाहे हेयर का सैंपल मिला होगा, तो उसके सात नंबर का डीएनए फिंगरप्रिंट बना के रखा था, दो, दो का बढ़ा के बना के रखा था, सोलह का बना के रखा था, और भी जिस क्रोमोजोम का बनाना है बना सकते हो फिंगरप्रिंट, ठीक है। तो बना करके रखा था, और कौन सा बना करके रखा था, देखो बेटा इधर, इधर बना करके रखा हूं मैं, ठीक है। अब मैंने पुलिस को बोला जाओ तेरे को जिस पे शक है उसको उठा के लाओ, मैं चेक करके बता दूंगा। तो इसने, इसने जो है वो ए वाले बंदे को लाया, तो ए वाले बंदे को मैंने चेक किया है ना, तो देखो ये सात नंबर का पैटर्न इधर रेड आ रहा है, यहाँ पे पैटर्न नहीं बना बेटा, यहाँ पे पैटर्न नहीं बना, तो मतलब यहीं से कंफर्म हो गया कि तो है ही नहीं, ठीक है। पर आगे भी और चेक करो, आगे और कंफर्म, दो नंबर का बना है, दो नंबर का पैटर्न देखो एक यहाँ बना पैटर्न, एक यहाँ बना पैटर्न, इसका देखो दो नंबर का पैटर्न कहाँ बन गया, ठीक है। सोलह नंबर का देखो बेटा एक पैटर्न यहाँ पे बना है, एक पैटर्न यहाँ पे बना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सोलह नंबर का कैसा बन गया पिक्चर से, है ना। तो कहा कि यार ए वाला तो नहीं है, ए वाला को ले जाओ। एक भी गलत हो गया ना बेटा तभी हम कंफर्म रहेंगे, एक भी मैच नहीं करते, एकदम एकदम फोटोकॉपी होना चाहिए, मालूम क्या, एकदम डिटो मैच।
99.9 परसेंट भी नहीं बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं 100 परसेंट मैच करना चाहिए। तो बेटा 100 परसेंट कौन मैच कर रहा है? अगर मैं इस पैटर्न को बात करूँ, मैं बात, मैं मैं बताऊँ बच्चों, ये वाला पैटर्न जो बना है, एक मिनट को थमा। मैं अगर मैं कहूँ कि ये वाला पैटर्न की बात करूँ, इधर जो पैटर्न बना है और ये पैटर्न, ये दोनों पैटर्न एकदम डिट्टो, देखो तो डीएनए जहाँ जहाँ पे जो जो हुआ है, जिस जिस क्रोमोसोम एकदम एग्जैक्टली सेम है कि नहीं बेटा? एग्जैक्टली सेम है कि नहीं? सेम है कि नहीं बेटा? बोलो। तो इस डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन बनेगा तो बनाए आएगा एग्ज़ाम में तो बना लोगे। इस डायग्राम से रिलेटेड क्या होएगा?
हाँ।
यही डायग्राम रहेगा। अब बोलेगा कि सी ई जो सी इंडिविजुअल है उसका DNA fingerprint जो है वो किससे मैच कर रहा है? ए से मैच कर रहा है कि बी से मैच कर रहा है? क्या मैच कर रहा है? यही डायग्राम बेटा एक बार यही डायग्राम एकदम एक बार NEET में आ गया था और बच्चे नहीं बना पाए।
से।
ये यही डायग्राम आ गया था NEET में एक बार। अरे बाबा कितना सिंपल है डायग्राम। इस डायग्राम पे कोई एक डेयरी मिल्क दूँगा, क्या करना का मालूम क्या? इस डायग्राम पे क्वेश्चन खोज करके बताओ कि कहाँ लिखा गया है। इस डायग्राम से रिलेटेड एक क्वेश्चन था बेटा, और उसको आज ही सोल्व करने का, यही सेम डायग्राम है, एकदम ऐसा ही डायग्राम। किसी एक बच्चे ने मेरे को क्वेश्चन भेजा था, वो क्वेश्चन मैं क्या करता हूँ, मोबाइल से मेमोरी फुल होने पर डिलीट कर देता हूँ, है ना। It's very easy. तो इसलिए कह रहा हूँ ना कि इसका डायग्राम है, एक शाम के बैच में लड़की पढ़ती है, उसका नाम है पोटे, पोटे नाम है, पोटे, क्या नाम है? पोटे। तो पोटे बहुत अच्छा लड़की है, मैंने पढ़ने में तेज है, तो भेजा था एक बार क्वेश्चन, दो चार दिन पहले पूछा था यही क्वेश्चन। अब वो क्या किया, मैं मोबाइल से डिलीट कर दिया। आज शाम को क्लास लूँगा ना तो पोटे को बोलूँगा वही क्वेश्चन दोबारा भेजो, है ना। यही सेम डायग्राम था बेटा, और उसमें कुछ क्वेश्चन पूछ रहा था, वो डायग्राम मैं आपको कल आपको भेज दूँगा ग्रुप में, आप बना लेना, ठीक है, उससे क्वेश्चन बोल करके, या फिर आप देख लेना, है ना, कि कहाँ क्वेश्चन मिलेगा आपके कोई ना कोई किताब में तो होगा बेटा ये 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 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया हुआ प्रीवियस इसमें होगा। थर्टी टू ईयर है तुम्हारे पास, थर्टी टू ईयर में है शायद, थर्टी टू ईयर में देख लेना होगा, है ना। मालूम क्या?
सर फिंगर टिप्स में है क्या?
फिंगर टिप में नहीं है बेटा, फिंगर टिप्स में नहीं है। मैं फिंगर टिप्स मेरे पास तो है, लेकिन पुराना वाला फिंगर टिप है, नया वाला फिंगर टिप जो कलरफुल फिंगर टिप आया ना, हो सकता है उसमें दिया हुआ हो, अब देखो ना, देख लेना।
नहीं सर उसमें भी नहीं है।
हाँ तब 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 नहीं होगा, तब नहीं होगा। तो तुम थर्टी टू ईयर में देखो, थर्टी टू ईयर में मिलेगा तुमको ये क्वेश्चन। अच्छा देखो यस बानी है, अच्छा जिसके पास है वो भेजो तो जरा, जिसके पास है वो भेजो तो, अभी अभी का अभी सोल्व करवा देते हैं। जिसके पास है वो भेजो तो बेटा, है क्या कोई भेजेगा? कोई भेजेगा तो बोलो मैं ऑन करूँ माइक।